नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9 ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ संदीप ग्रोवर और ट्रेंडिंग स्टॉक्स की सूची में अब जो शेयर हमारे रडार पर आया है वो है ओएनजीसी का, जिसने आज एक इतिहास रचा है। एक दशक में पहली बार ऐसा हुआ है कि इस स्टॉक ने एक रिकॉर्ड तोड़ा है। कौन सा वो रिकॉर्ड तोड़ा है, कितनी तेजी हुई है, उसकी वजह क्या है, क्या अब भी इस शेयर में दम बचा है, इन सब के बारे में बातचीत करते हैं। देखिए, स्टॉक ने आज पाँच परसेंट तक का जो अपमूव है वो दिन के दौरान दिखाया है और शेयर में अगर आप देखें तो आज तीन सौ बाईस रुपये का इंटरडे हाई बना है और ये जो तीन सौ बाईस रुपये का इंटरडे हाई है ये इनफैक्ट स्टॉक का रिकॉर्ड हाई लेवल भी है। रिकॉर्ड हाई जो बना है आज इस शेयर में वो इनफैक्ट 10 साल से ज़्यादा के बाद देखने को मिला है, यानी कि एक दशक से ज़्यादा लिया है इस शेयर ने अपना रिकॉर्ड हाई टच करने में। इससे पहले अगर आप देखें तो 9 जून 2014, 10 साल पहले करीब आप देखें तो तीन सौ चौदह रुपये सत्तावन पैसे का रिकॉर्ड हाई इस शेयर ने टच किया था, जिसे आज इस स्टॉक ने पार किया है, इसको क्रॉस किया है। तो नया रिकॉर्ड हाई बनता हुआ दिखा है और उसमें 10 साल से ज़्यादा यानी कि एक दशक से ज़्यादा का समय लग गया है। लेकिन पिछले डेढ़ महीने में अगर आप देखें तो करीब करीब 45 परसेंट के आसपास और एक साल में 90 परसेंट से ज़्यादा का उछाल इस शेयर में ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। 4 जून को इस शेयर ने अपना इंटरडे लो टच किया था और वो था दो सौ तेईस रुपये का, और वहां से अगर आप देखेंगे तो काफ़ी शार्प रिकवरी स्टॉक में आ चुकी है। करीब 45 परसेंट के आसपास स्टॉक रिकवर कर चुका है और एक साल में निफ्टी को बड़े मार्जिन से इसने आउट परफॉर्म किया है। 90 परसेंट से ज़्यादा की रिकवरी या 90 परसेंट से ज़्यादा का जो रिटर्न है वो इस स्टॉक में देखने को मिला है। अब इतनी बड़ी तेज़ी क्यों हुई है, क्यों इतना बड़ा एक्शन देखने को मिला और 10 साल से शेयर क्यों नहीं चल रहा था? देखिए, कंपनी की जो ग्रोथ है उसको लेकर ब्रोकर्स और उसके साथ साथ बाजार दोनों ही काफ़ी कॉन्फिडेंट, काफ़ी आश्वस्त आश्वस्त नजर आ रहे हैं। अगर आप घरेलू तेल गैस उत्पादन की बात करें जो कि इसका कोर कारोबार है, उसमें इस कंपनी का करीब 68 परसेंट के आसपास का शेयर है, यानी कि करीब करीब दो तिहाई के आसपास जो कुल देश में तेल गैस का उत्पादन होता है वो इसी कंपनी की ओर से किया जाता है। तो एक एनर्जी सिक्योरिटी की जहाँ तक बात है या ऑयल एंड गैस उत्पादन की जहाँ तक बात है तो उसमें इस कंपनी का बड़ा योगदान है, बड़ी भूमिका है। केजी बेसिन में इनका एक प्रोजेक्ट चल रहा है और केजी बेसिन में उत्पादन बढ़ने से इस कंपनी का मुनाफा बढ़ सकता है। इसको लेकर ब्रोकर्स काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव, काफ़ी कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं और इनफैक्ट रियलाइजेशन में सुधार होगा और क्षमता विस्तार खर्च बढ़ाने के ऊपर भी कंपनी ने घोषणाएं की हैं, जिसका फायदा आने वाले समय में इस स्टॉक को देखने को मिल सकता है। रियलाइजेशन इसलिए बढ़ेंगे क्योंकि क्रूड के दाम आप देख ही रहे हैं पिचासी डॉलर के आसपास है ब्रेंट का दाम और पिछले कुछ समय में अगर आप देखेंगे तो इसी रेंज में ही क्रूड कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ भी रहा है। तो उसका जो फायदा है हायर रियलाइजेशन के तौर पर, यानी कि ज़्यादा कमाई के तौर पर इस कंपनी के नतीजों में देखने को मिलेगा। इस वजह से ब्रोकर्स का मानना है कि आने वाले सालों में जो केजी बेसिन है वहां से उत्पादन बढ़ेगा और रियलाइजेशन अच्छा होगा, उससे इनके मुनाफे में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। वैसे भी अगर आप देखें तो जो विंडफॉल टैक्स सरकार की ओर से लगता है वो केजी बेसिन से जो उत्पादन होता है उसके ऊपर नहीं लगता है। जब चौथी तिमाही के नंबर्स आए थे बेहद शानदार रहे थे और उसके बाद मैनेजमेंट ने एफ वाई ट्वेंटी सिक्स यानी कि वित्त वर्ष 2026 की बियॉन्ड भी, उसके बाद भी जो ग्रोथ है वो जारी रहने की यहाँ पे गाइडेंस दी थी। वो इसलिए सवाल पूछा गया था, इसलिए मैनेजमेंट की ओर से ये बयान आया था क्योंकि क्यू फोर के नंबर्स आप देखें बहुत ही ज़बरदस्त आए थे। क्यू फोर में कंपनी का जो मुनाफा है उसमें 19 गुना की बढ़त देखने को मिली थी। 528 करोड़ रुपए वाला मुनाफा साल दर साल बढ़कर नौ हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़ रुपए पर पहुंच गया था। और इसी के बाद मैनेजमेंट ने ये गाइडेंस दिया था कि आने वाले सालों में भी जो ग्रोथ है, जो तेजी का नजरिया है, वो आगे भी बरकरार रहता हुआ नजर आ सकता है। ये तो बात हुई घरेलू फ्रंट पर। अगर आप इंटरनेशनल फ्रंट पर भी देखें, क्योंकि ओएनजीसी विदेश के जरिए इस कंपनी का काफ़ी बड़ा कारोबार है, वेनेजुएला में इनके एसेट्स हैं, वहां पे अगर आप देखें तो यूएस की ओर से साल की शुरुआत में फिर से जो प्रतिबंध है वो लगा दिए गए थे, क्योंकि वहां पे कुछ इलेक्शंस को लेकर सही तरह से कामकाज नहीं हुआ था और वहां पे इस कंपनी का काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है। वहां से जो तेल इस कंपनी को मिलने वाला था वो अब नहीं आ पा रहा है क्योंकि यूएस की ओर से सैंक्शंस लगे हुए हैं और 500 मिलियन डॉलर के आसपास की डिविडेंड की बात चली थी, लेकिन कंपनी का ऐसा कहना है, कंपनी ने मांग की है इनफैक्ट कि डिविडेंड की बजाय इसको जिसका तेल का शेयर है वो दिया जाए। और उसके लिए इनफैक्ट इन्होंने यूएस के पास एक वेवर के लिए एक रिक्वेस्ट भी डाली है, एक छूट दी जाए इनको प्रतिबंधों से, उसकी मांग भी इस कंपनी की ओर से की गई है। अगर वैसा हो जाता है तो इस कंपनी के लिए काफ़ी बड़ा पॉजिटिव हो सकता है, क्योंकि अगर आप जनवरी में देखें जो लैंडेड कॉस्ट है वेनेजुएला से, उसकी जो कीमत है वो साठ डॉलर के आसपास की थी, जबकि ब्रेंट का दाम आप देख रहे हैं पिचासी डॉलर के आसपास का। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा फायदा इस कंपनी को हो सकता है अगर वेनेजुएला का तेल भारत में आने लग जाता है। अगर आप इस कंपनी के वैसे भी इन्वेस्टमेंट्स की बात करें तो इसमें बड़े-बड़े निवेशक काफ़ी लंबे समय से निवेशित हैं। अगर आप इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बार देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली चीज़ें सामने आएंगी। इकतालीस म्यूचुअल फंड्स हैं जो कि इस कंपनी में निवेशित हैं। इसमें बारह ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स भी हैं जिनका निवेश आप देखेंगे ओएनजीसी के शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको साफ तौर पर नजर आएगा। इसके अलावा भी अगर आप देखेंगे तो बारह ऐसे बैंक्स हैं जो कि इसमें निवेशित हैं। बत्तीस इंश्योरेंस कंपनियां इस कंपनी में फिलहाल हिस्सेदारी होल्ड करती हैं। और कुल मिला के अगर आप डीआईएस यानी कि जो घरेलू संस्थागत निवेशकों की सूची को देखेंगे तो कुल मिलाकर देखेंगे तो इस लिस्ट में एलआईसी को भी आप जोड़ सकते हैं जो कि इस कंपनी में निवेशित हैं। एक सौ आठ डीआईएस इस कंपनी में निवेशित हैं और ये आंकड़ा यहीं पे नहीं रुक जाता, यहीं पे सीमित नहीं है। इसमें एफपीआईज यानी कि जो विदेशी संस्थागत निवेशक हैं, दोनों अगर आप कैटेगरी वन और कैटेगरी टू को ऐड कर लें तो सात सौ छियालीस, लगभग साढ़े सात सौ एफपीआईज इस कंपनी में निवेशित हैं। आप समझ सकते हैं कितना उत्साह, कितना ज्यादा निवेश इस कंपनी में संस्थागत निवेशकों की ओर से देखने को मिला है। मार्च अंत तक अगर आप देखेंगे तो करीब साढ़े सत्रह लाख रिटेल निवेशक भी हैं जो कि इस कंपनी में आपको निवेशित नजर आएंगे। तो काफी वाइडली हेल्ड ये कंपनी है जिसमें संस्थागत निवेशकों के साथ साथ रिटेल का भी काफी बड़ा आप देखेंगे पोर्शन है जो कि वो होल्ड करते हैं। तो इस कंपनी में आप देखेंगे उत्साह काफी ज्यादा है। ब्रोकर्स का क्या कहना है, जो क्यू फोर के नंबर्स आए थे यानी कि जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इन्होंने पोस्ट किया था उसके बाद अगर आप देखेंगे तो कुछ ब्रोकर्स की ओर से यहाँ पे टारगेट बढ़ाए भी गए हैं। खासतौर पे एलारा सिक्योरिटीज जिनका सबसे ज्यादा टारगेट है तीन छब्बीस रुपए का टारगेट था उनका नतीजे आने से पहले, और नतीजे आने के बाद उन्होंने बढ़ाकर उसे कर दिया था तीन सौ तिरालीस रुपए। तीन सौ चालीस रुपए का टारगेट मोतीलाल ओसवाल और आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज दे रहे हैं। जियोजीत, बीएनपी पारिबा, इनकी ओर से भी तीन सौ सत्ताईस रुपए का लक्ष्य है। तीन सौ तेईस रुपए का टारगेट आनंद राठी का है, जो कि ऑलमोस्ट आज अचीव हो चुका है। केवल प्रभुदास लीलाधर हैं जो कि होल्ड की राय दे रहे हैं और दो सौ पैंसठ रुपए का टारगेट दे रहे हैं, जो कि मौजूदा भाव से नीचे है। लेकिन बाकी सभी ब्रोकर्स अगर आप देखेंगे तो ऊपर के और ही टारगेट दे रहे हैं, यानी कि उनकी ओर से जो तेजी का नजरिया है, जो बुलिश स्टैंड है, अभी भी इस स्टॉक को लेकर बरकरार है। तो ब्रोकर्स तो बुलिश हैं। हमने आ, लक्ष्मी श्री इन्वेस्टमेंट के head of research H O R Anshul Jain से भी बातचीत करी, उनका भी कहना है कि इसमें आप खरीदारी कर सकते हो। इनफैक्ट एयूएम कैपिटल के head of research Rajesh Agarwal ji भी मानते हैं कि मौजूदा स्तर पर भी इतनी तेजी होने के बाद भी आप चाहें तो इसमें फ्रेश खरीदारी यानी कि न्यू एंट्री भी कर सकते हैं। अंशुल जैन जी का भी यही कहना था कि स्टॉक पे अभी भी तेजी का नजरिया बरकरार है। अगर आप केवल सात से दस दिन का समय देते हैं तो स्टॉक में साढ़े तीन सौ रुपये तक के जो टारगेट्स हैं वो देखने को मिल सकते हैं। ध्यान रखें, केवल स्टॉप लॉस लगा लीजिए आप तीन सौ पाँच रुपये का। सात से दस दिन अगर आप इसे होल्ड करते हैं तो साढ़े तीन सौ रुपये तक के जो टारगेट्स हैं वो भी ओएनजीसी में देखने को मिल सकते हैं। तो ओएनजीसी ने एक इतिहास रचा है, एक दशक के बाद इसने रिकॉर्ड हाई को टच किया है और ये तेजी का नजरिया अभी भी बरकरार रह सकता है। एक्सपर्ट्स भी यही कह रहे हैं और ब्रोकर्स का भी यही मानना है कि इनमें आप तीन सौ चालीस, तीन सौ तिरालीस तक के टारगेट के लिए खरीदारी करके चल सकते हैं। तो बात हुई ओएनजीसी की। ऐसे तमाम ट्रेंडिंग स्टॉक्स जिनमें ज़बरदस्त एक्शन हो रहा है उस पर हमारा कवरेज लगातार जारी है। नमस्कार।